नमस्कार, ETV Bharat में आपका स्वागत है। आजकल हम ऑक्सीजन का मामला बहुत ज्यादा सुन रहे हैं। आखिर ये माजरा क्या है? आज इसी विषय पर बात करेंगे। कोरोना की दूसरी लहर के बीच ऑक्सीजन को लेकर पूरे देश में हाहाकार मचा है। प्लेन और ट्रेन से ऑक्सीजन पहुंचाई जा रही है। ऑक्सीजन नहीं मिलने की वजह से मरीजों की मौत हो रही है। सवाल ये कि ऑक्सीजन तो हवा में मौजूद है, तो फिर उसके लिए इतनी परेशानी क्यों? हवा में मौजूद ऑक्सीजन मेडिकल ऑक्सीजन से कैसे अलग होती है? ऐसे कई सवाल आपके जहन में भी उठ रहे होंगे। तो चलिए सबसे पहले ये समझते हैं कि कोरोना के मरीजों को अलग से ऑक्सीजन देने की जरूरत आखिर क्यों पड़ती है। आमतौर पर शरीर में ऑक्सीजन का लेवल करीब अंठानवे होता है। ऑक्सीजन का लेवल 90 से कम होने पर इसकी जरूरत पड़ती है। फेफड़े में संक्रमण की वजह से ऑक्सीजन पूरी तरीके से शरीर में नहीं पहुंच पाता। कभी-कभी ज्यादा प्रदूषण की वजह से हवा में ऑक्सीजन की मात्रा कम होने से भी ऐसा होता है। मेडिकल ऑक्सीजन के जरिए शरीर में ऑक्सीजन की कमी को पूरा किया जाता है।
जैसे ही कोविड पॉजिटिव आते हैं, इतना जरूर करें, एक अपना पल्स ऑक्सीमीटर खरीद लें। पल्स ऑक्सीमीटर से अपना ऑक्सीजन सैचुरेशन देखते रहें। अगर ऑक्सीजन सैचुरेशन 94% एंड अबव है तो आप माइल्ड कैटेगरी में ही आ रहे हो, वह न कोई जांच की आवश्यकता है।
अब ये समझने की कोशिश करते हैं कि हवा में मौजूद ऑक्सीजन और मेडिकल ऑक्सीजन में क्या अंतर है। मेडिकल ऑक्सीजन एक तरह से दवा है जो इमरजेंसी के वक्त मरीजों को दिया जाता है। मेडिकल ऑक्सीजन हवा में मौजूद ऑक्सीजन से कई गुना ज्यादा शुद्ध होता है। मेडिकल ऑक्सीजन में किसी तरह का कोई धूल कण नहीं होता। जब शरीर का ऑक्सीजन लेवल गिरता है तब मेडिकल ऑक्सीजन लगाने की जरूरत पड़ती है। अब तक तो आप समझ गए होंगे कि ऑक्सीजन की जरूरत क्यों पड़ती है। चलिए अब आपकी इस जिज्ञासा का भी जवाब दे देते हैं कि मेडिकल ऑक्सीजन कैसे तैयार किया जाता है। हमारे चारों तरफ मौजूद हवा से ही ऑक्सीजन को अलग किया जाता है और उससे मेडिकल ऑक्सीजन बनाई जाती है। ऑक्सीजन प्लांट में एयर सप्रेशन तकनीक से हवा से ऑक्सीजन को अलग किया जाता है। ऑक्सीजन को अलग करने के बाद इसे फिल्टर और कंप्रेस किया जाता है। ऑक्सीजन को गर्म और ठंडा कर डिस्टिल किया जाता है, जिससे ये लिक्विड फॉर्म में बदल जाता है। लिक्विड फॉर्म में बदलने के बाद ऑक्सीजन को सिलेंडर में स्टोर किया जाता है।
ऑक्सीजन हमें raw material Inox company liquid बना के देता है, जिसको स्टोरेज टैंक है उसमें लिक्विड के हम रख लेते हैं। उसको ये मशीन के द्वारा पंप जो चल रहा है, ये मशीन के द्वारा खींचकर वो वेपराइटर है एल्युमिनियम बॉडी, उसमें भेजते हैं। उसमें जाने के बाद लिक्विड को वो हवा बना देता है। आपको दिखाई दे रहा है ये आइस जमा है, वो पीछे साइड में यहाँ से आइस जमा बहुत ठंडा होता है। आइस जमने के बाद फिर वहाँ पे प्रेशर बन जाता है, यहाँ से ठंडा रहता है, वहाँ पे जाने पे गर्म हो जाएगा।
तो आज हमने समझा कि मेडिकल ऑक्सीजन की ज़रूरत क्यों पड़ती है और इसे किस तरीके से तैयार किया जाता है। अगली बार फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। तब तक देखते रहिए ETV Bharat. नमस्कार।